Good morning friends, in this video we will see our 5th day at Poken English Class. तो सबसे पहले अपने पास जो है पाँचवान नमर रूल, कम्प्लिमेंट का, और इसका नाम है हैट. इसके हिंदी की बात की जाए तो इसमें थान अजार आता है, साथ ही साथ सब्जेक्ट के पास कुछ राता है. बनाने के लिए आप हैट प्लस कम्प्लिमेंट का यूज़ करते हैं, और सब्जेक्ट की बात की जाए सारे सब्जेक्ट के साथ ना हैड ही लगता है, चाहे आई, वी, यू, ही, सी, इट, जो भी रह, एक्जांपल है कुछ, जैसे की अफर्मेटीव एक्जांपल ही है, मेरे हैट नाट अकाव, तीसरा जो है, इंटुकेटिव निगेटिव संटेंस है, क्या मेरे पास एक गाय नहीं थी, तो क्या के मतले हैं, मैं हैट लिखा, आई, नाट अकाव, चो होता है, और ये वह इंटुकेटिव निगेटिव संटेंस है, मेरे पास एक यू नहीं थी, इसक केंगे कुछ sentences है जो इंगलिस बलने के लिए इसे हम याद रखेंगे तो हमारे दैनिक जीन में का काफी यूज होता है तो परला जो sentence है वो भागते हुए आया He came running दूसरा जो sentence है पागल मत बनो Don't be abjart तीसा जो sentence है मेरी याद आई क्या Did you miss me इसके अपना चौता जो sentence है मुबारक हो या बदाई हो इसका होता है congratulations पाचवा है आज सको तो आना come if you can आगे कुछ बापम से जो बापम बज़ ज़रूरी होता है किसी भी language को समझने और सेखने के लिए खुदक ना बर्बन एफ्लीट बप्तु एफ्लीचेट बप्तिरी एफ्लीचेट दूसरा जो बापमें बाहना मतलब flow float float तीसरा है उन्ना उडाना fly flip flop और चोथा दोबाफ़ा में fold, folded, folded मतलब mold पाचवा है दुलार ना fondle, fondle, fondle और एक प्रोबाव है इसका नाम है कल किस ने देखा मतलब tomorrow never comes इडिया में आज के इस class में in no time इसका मतलब होता है very quickly indeed इसका हिंदी मतलब होता है इसका मतलब एक जैसा इसका synonym में same और इसका एंटोनी में distinct इसका हिंदी एक one word substitution है easily unwired इसका मतलब एरिटेबल यानि चिटड़ा ये क्रोधी और इस तरह से अपना जो आज के class है खदम होता है thank you